नच रे मुरा आम्ब्या चवनात नच रे मुरा नच। नाच रे मुरा आम्ब्याच वन्नात नाच रे मुरा नाच दगान्शिवार जुणजिलारे काड़ा काड़ा कापुस पिंजलारे धगान शिवारा जुन्ज लारे काड़ा काड़ा कापुस पिंज लारे आता तुझी पाड़ी वीज देते ताड़ी फुलाव पिसारा नाच नाच रे मुरा आम्ब्याच्य वनात नाच रे मुरा नाच नाच रे मुरा आम्ब्याच्य वनात नाच रे मुराना संयुक्त या वर्गा साथी प्रसिद्ध करनेत आले लिया ब्रिज कोर्स सेतु अभ्यास्क्रम या सेतु अभ्यास्क्रमातिल दिवस पाच्वया कृती चे आपन अध्यान करना रहुत या अगोदर आपन पहिला दिवस, दूसरा दिवस, तीसरा दिवस, चौथा दिवस अश्या चार दिवसांची कृति आपन पूर्ण के लिए है आता आपन पाचवे दिवसाची कृति आपन इंशाला तला या वीडियो मदे पूर्ण करना रहोत तो बच्चों शुरुवात करते हम पाचवे कृति की तो पाचवे कृति में हमें क्या करना है, तो देखिए, ख्षेत्र मतलब क्या है इस पाचवे दिन के कृति में वह हम देखेंगे श्रवन, वाचन, लेखन श्रवन, वाचन, लेखन या तीन महतोपुर्ण बावीन वर आप तला अध्यन करा चाहे श्रवन, श्रवन मन्जे का है? श्रवन मतलब सुनना अईकने जिसको बोलते है मतलब ध्यान देकर सुनना वाचन मतलब रीडिंग पढ़ना आणि लेखन मतलब लिखना राइटिंग तो हमें इन तीन गुनों का इन तीन बावियों का ध्यान करना जे श्रवन, वाचन, लेखन तेखिते है खालिल उधारने वाचा वह चर्चा करा तर या पाच्वय दिवसी चया या पाच्वय दिवसा चया सेतु अभ्यास करमा मदे आप लेखने दोन उधारने दिरी लिया है बगा तुम्चे ब्लैक बोर्ड वर सुद्धा दिरी लिया है यहां दोन उधारना ना आप लेला वाचाई चाहे अनि तेंची चर्चा कराई चिया है मतलब डिसकस करना है ठीक है चलिए एक बार पढ़ लेते हैं मदमाशी सकाडी उठून मद मिडवन्यास जाते ए पहले उधारन तेतले एक उठूनी सकाडी ती मदमाशी जाते की मद मिडवाई शी फिरसे देख लीजिये उठूनी सकाडी ती मदमाशी जाते की मद मिडवयासी ठीक है तर या दो नी उधारना मदे आप लेला काई फरक दिसता है अनि क्योंगा काई समानता दिसता है या ची आप लेला चर्चा कराई ची है अब इन दो उधारनों में देखेंगे हम लोग, तो इन दो उधारनों में से हमें क्या समानताई दिख रही है, क्या difference दीखा रहा है, क्या फरक दिखाई दे रहा है, वो देखें. तो देखें जब हम ये पहला उधारन जब पड़ते हैं, मदमाशी सकाड़ी उठून, मद मिडवनया जते ये एक वाक्य की तरह रखता है कि मदमाशी मदमक्की सुबह उठती है और मद मतलब शहेद जमा करने चाती है ठीक है लेकिन दूसरे उधार में हम देख रहे है कि ये दो वाक्य की तरह नहीं लग रहा है ये पंक्ती की तरह लग रहा है कपलिट की तरह लग रहा है क्यों लग रहा है? क्योंकि उसके लास्ट में जो शब्द है मदमाशी मिडवयाशी मदमाशी मिडवयाशी ये दोनो राइमिंग वर लग रहे है यमक जूड़नारे शब्द इससे क्या हो रहा है कि ये दो पंक्तियां लग रही है वाक्य नहीं लग रहे है तो इससे हमें क्या पता जलता है कि जो अगर हमें कविता की रचना करना है कविता को पढ़ना है तो उसके वो हिसाब के ले अनुसार श्रवन करना है और पढ़ना है और गाना है तो देखिए क उठोनी सकाडी ती मद माशी जाते की मद मिडवयासी तरचे देखिए उठोनी सकाडी ती मद माशी जाते की मद मिडवयासी देखिए वाक्य का आर्थ ये वही है कि सुबह उठकर मदुमक्खी मद यानि शह जमा करने जाती है उपर आलने का भी उपर वही छे लेकिन दोनों में फर्क है वर्ड का अर्रेंजमेंट और रायमिंग वर्ड का ताल यमक जुनना रहे शब्दांची तड़ जोड तैंचा मेड या मुड यह दूसरे उधारन हे लाए बद्ध जाले लाए देखिए उठूनी सकाडी ती मदमाशी उठूनी सकाडी ती मदमाशी जाते की मदम विडवयासी थेमबे थेमबे साथवी त्यासी थेमबे थेमबे साथवी त्यासी उध्योगी मोठी उध्योगी मोठी तो बचो यह सेवंथ क्लास की याने सात्यों वर्गाची कविता आहे मरा डीची चला आता आपन यह सम्जून गेतले लाहे आता आपन बगो उधारन द आया है तो या उधार नमद्य सुद्धा एक एक कविती चो कड़व दिलिला है इस कड़वे में हमें इस कड़वे को बराबर गाना है सिंगिंग करना है तालसुर में और इस कड़वे पर आधरित कुल एक दोन तीन चार प्रश्णा है ये चार प्रश्णा आप लेला सोड़वाई ची आहे तेंची उत्तरे लिहाई ची आहे तो चलिए फिर शुरूत करते हैं बहुत अच्छा है बहुत बढ़िया कविता है ये देखिए नच्रे मुरा आम्ब्याच वन्नात नच्रे मुरा नच्छ धगांशिवार जुन्जिलारे काला काला कापुस पिंजलारे अता तुझी पाड़ी वीज देते ताड़ी फुलाव पिसारा नच्रे मुरा आम्ब्याच वन्नात नच्रे मुरा आम्ब्याच वन्नात नच्रे मुरा आम्ब्याच वन्नात नच्रे मुरा नच्रे मुरा आम्ब्याच वन्नात नच्रे मुरा नच्रे मुरा आम्ब्याच व धगांशिवारा जुन्ज लारे, काला काला कापुस पिंज लारे, आता तुझी पड़ी विजदेते टाड़ी, फुलव पिसारा नाच, नाच रे मुरा आम्ब्याच्या वन्नात, नाच रे मुरा नाच, बचो देखिए, कविता को इस तरह से गाना पड़ता है, इस तरह से काववे का, कविता का इंजॉय करना पड़ता है, कविता की मजा लेना पड़ता है, अब हमें क्या करना है, कि इस कड़वे पे आधारित, यह जो प्रश्न है, इसके उत्तर देना है, तो देखते हैं पहला प्रश्मा मोर कुठे नाचता है मतलब मोर कहा नाच रहा है कहा नाच रहा है नाच रे मोरा आम्ब्याच्या वनात मतलब आम के बाग में तो इसका उत्तर कैसा लिखेंगे हम मोर कुठे नाचता है उत्तर मोर आम्ब्याच्या वनात आम ब्याच्या वनात नाचता है मोर कुठे नाचता है उत्तर मोर आम्ब्याच्या वनात नाचत आहे दूसरा प्रश्णा वारा कशाशी जुंजला है जुंजला जुंजला मतलब आमना सामना करना टकराना कि हवा किससे टकरा गई है किससे वो आमना सामना कर रही है किससे धगड रही है किससे लड रही है वारा कशाशी जुझला है वारा किससे जुझ रहा है किससे लड रहा है धगांशी वारा जुझला रहे धगांशी किससे बादलो से तो लिख लेंगे उत्तर हम वारा कशाशी जुंजला आहे उत्तर वारा धगांशी बादलों से लड़ रहा है जुंजला आहे वारा कशाशी जुंजला आहे उत्तर वारा धगांशी जुंजला आहे पुड़ कविता में कपास कौन से रंग का है काले रंग का कपास किसे कहा गया है काले रंग का कपास बादलो को कपास की उप्मा दी गई है बादल कैसे रहते है काले रंग के तो इसलिए कपास की उप्मा बादलो को दी गई है काले रंग के कपास की तो उत्तर को से इल्मग कवितेत कापूस कोंते रंग चाहे उत्तर कवितेत कापूस कोंते रंग चाहे काड़या रंगाचा काड़या रंगाचा आहे कवितित कापूस कुंतिया रंगाचा है उत्तर कवितित कापूस काड़या रंगाचा आहे चला आता बगू सेवटल प्रश्ण टाड़ी कौन देता है टाड़ी टाड़ी मतलब ताली ताली कौन दे रहा है जैसे एक हाथ हमारा नीचे रहे दुसरा आत ताली दें उपर रहता है तो यह ताली कौन दे रहा है? कौन बजा रहा है? देखते हैं, टाडी कौन देता है? आता तुझी पाडी, वीज देते टाडी वीज, वीज मतलब बिजली चलिए, तो इसका भी उत्तर लेख लेते हम टाडी कौन देता है? उत्तर टाडी वीज देता है अश्या प्रकारे आप लेला जर कुंती कवित आली तर त्या कविते चे रस्म है आस्वाद घ्याई चाहे ताला सुरात गाई चाहे वाचाई चाहे आनि त्यावर आधारित प्रश्न उत्तरे लिहाई ची आहे विद्यार्ति मित्रणनों जर तुमाला या पाच्वय दिवसाची कृती समझ लिया सेल वीडियो आवड ला सेल कविता आवड लिया सेल तर वीडियो ला लाइक करा पुड़ो शेर करा चलिए थेंक यू जर बावड लाईक करा लाईक करा लाईक लाईक करा लाईक